हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मिलन फगा और Smart Bunny tutorial सीरीज़ के इस डे 16 में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम कैमरा को परफेक्ट व्यू में कैसे सेट करना है वो हम सीखेंगे। ये है हमारे SketchUp के शॉर्टकट्स जो आपको याद कर लेना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए, ये जो आपको मॉडल दिख रहा है वो मैं पहले से ओपन करके रखा है। अभी सभी टूल के बारे में एक एक करके जानेंगे। ये आपको जितने भी कैमरा टूल दिख रहे हैं वो अगर आपको यहाँ पे या कहीं पे दिखाना है अलग जगह पे, तो आप व्यू में जाके टूल बार्स में जाके आपको ये कैमरा के आगे ये रहा कैमरा को चेक कर देना है। तो ये देखिए, ये जितने भी कैमरा टूल्स है वो आपको यहाँ पे दिखने लगेंगे। अभी इसको मैं यहाँ पे ऊपर चिपका देता हूँ, ठीक है। आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड बॉटम में आपको मैं जो भी कमांड या क्लिक या कोई भी कीबोर्ड पे टाइप करूँगा तो आपको नीचे की यहाँ पे कॉर्नर पे शो होगा, ठीक है। जैसे अभी मैं स्टार्ट करूँगा ऑर्बिट टूल से। अभी ऑर्बिट टूल का जो शॉर्टकट की है वो है ओ। ओ प्रेस करने से ऑर्बिट टूल आ जाता है। ऑर्बिट टूल का इस्तेमाल सिंपली इस तरह से रोटेट कराने के लिए होता है, सीन में रोटेट करने के लिए इस तरह का ये ऑर्बिट होता है। अगर आप इसके साथ शिफ्ट की प्रेस करते हैं, शिफ्ट की होल्ड करके रखते हो और ऑर्बिट टूल यूज़ करते हो तो आपके पास पेन टूल आ जाता है। ये देखिए, अभी ये मेरे पास ऑर्बिट टूल है, जैसे ही मैंने शिफ्ट की प्रेस किया तो मेरे पास पेन टूल आ गया है। शिफ्ट से पेन टूल आता है। अगर आप कंट्रोल प्रेस करके इस ऑर्बिट टूल का इस्तेमाल करोगे तो आपको ग्रेविटी का इफेक्ट का महसूस होगा, ठीक है। आपको ग्रेविटी महसूस होगी इसमें। ये देखिए, ये पूरा ग्रेविटी का इफेक्ट पड़ रहा है अभी रोटेशन में। अगर आप नॉर्मल आप लेफ्ट क्लिक करके इस तरह से रोटेट करते हो तो इस तरह से होगा, लेकिन जैसे ही आप कंट्रोल प्रेस करके करेंगे तो आपको ग्रेविटी महसूस होगी रोटेशन के अंदर। तो ये था हमारा ऑर्बिट टूल। आगे आता है हमारा हैंड टूल या पेन टूल भी कहते हैं इसको। ये पेन टूल का शॉर्टकट की है एच। एच जैसे ही प्रेस करते हो तो आपके पास हैंड टूल आ जाता है। सबसे पहले हम ऑर्बिट टूल ठीक कर लेते हैं। तो ऑर्बिट टूल में वापस जाता हूँ और सिंपल एक बार इस तरह से ऑर्बिट करूँगा लेफ्ट क्लिक करके, ठीक है। अभी हमारा ऑर्बिट ठीक हो गया है। तो इस हैंड टूल लूँगा और इस तरह से मैं इसको आ, ये पेन टूल है तो पेन टूल से हम इस तरह से मूव कर सकते हैं सीन के अंदर।
अभी देखिए, आप कहीं पे भी अगर राइट क्लिक करते हैं तो आपको अलग अलग ऑप्शन दिखेंगे। जैसे ऑर्बिट टूल में जाना है तो ऑर्बिट टूल यहाँ से राइट क्लिक करके जा सकते हैं, लुक अराउंड टूल पे जाना है तो लुक अराउंड टूल पे जा सकते हो राइट क्लिक करके। तो राइट क्लिक करते हो, ये सिर्फ आपको SketchUp 2021 वर्जन में ही दिखेगा। अगर इससे ओल्डर वर्जन है तो उसमें नहीं दिखेगा ये वाला जो ऑप्शन दिख रहा है वो, ठीक है। यहाँ राइट क्लिक करके आप अलग अलग टूल्स के अंदर जा सकते हैं कैमरे के। जैसे जूम टूल में जाना है तो राइट क्लिक करके जूम टूल में हम चले गए, वॉक टूल में जाना है तो वॉक टूल में आ गए। इस तरह से हम यूज़ कर सकते हैं। अभी बारी आती है जूम टूल की। जूम टूल की शॉर्टकट की है जेड। जेड प्रेस करने से जूम टूल आ जाता है। जूम टूल को इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। क्लिक कीजिए और ड्रैग कीजिए, इस तरह से ऊपर ले जाए। अभी लेफ्ट क्लिक को होल्ड करता हूँ और पीछे आता हूँ तो इस तरह से मैं जूम आउट हो रहा हूँ। तो इस तरह से आप जूम इन और जूम आउट होते हैं। और एक चीज़ है जूम टूल के अंदर, अब मान लीजिए इस कमरे का, इस हॉल का आपको रेंडर निकालना है या ये वाला सीन आपको अच्छी तरह से चाहिए, तो आप क्या, आपको थोड़ा सा जैसे जैसे पीछे जाते हैं तो पीछे की दीवार से आप टकरा जाते हैं। तो अगर आपको फील्ड व्यू चेंज करना है तो आपको शिफ्ट होल्ड करके रखना है और लेफ्ट क्लिक प्रेस करके इस तरह से माउस को नीचे करना है। तो ये देखिए इसका जो फील्ड व्यू है वो बढ़ गया है। आप नीचे मेजरमेंट बॉक्स के अंदर भी देख सकते हैं कि मेरा जो फील्ड व्यू डिग्री है वो जैसे ऊपर ले जाता हूँ, लेफ्ट शिफ्ट प्रेस होल्ड करके रखा है अभी मैंने, ऊपर ले जाता हूँ तो फील्ड व्यू कम हो गया, तो हमें इतना ही फील्ड व्यू दिखता है। अगर शिफ्ट प्रेस करके इस तरह से पीछे ले जाएंगे तो पूरा फील्ड व्यू हमें अच्छी तरह से दिखेगा। ये देखिए, इसको और अच्छी तरह से जानने के लिए मैं एक रूम ले लेता हूँ। ये देखिए, अगर मैं नॉर्मली ये क्लिक होल्ड रख के मैं नीचे या ऊपर जाता हूँ तो इस तरह से जूम इन जूम आउट होता है। लेकिन मैं ये नीचे अगर पीछे जाता हूँ तो दीवार से टकरा जाता हूँ इस तरह से। तो ये चीज़ ना हो इसलिए मैं क्या करूँगा, शिफ्ट होल्ड करके रखूँगा और फिर मैं इसको जूम टूल को इस तरह से पीछे ले जाऊँगा। ये देखिए, ये जो मेरा फील्ड व्यू है वो मैक्सिमम हम 120 डिग्री तक जा सकते हैं। ये हमारा 120 डिग्री तक का फील्ड व्यू है। अगर आपको फील्ड व्यू चेंज करना है तो सिंपल आप कीबोर्ड में की प्रेस करके भी चेंज कर सकते हैं। जैसे अगर आपको 50 डिग्री का फील्ड व्यू चाहिए तो सिंपली कीबोर्ड पे प्रेस कीजिए 50 और एंटर कर दीजिए। तो यहाँ आप नीचे देख सकते हैं हमारा जो फील्ड व्यू है वो 50 डिग्री का हो गया। अगर हम 15 डिग्री का रखेंगे 15 और एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखिए 15 फीट 15 डिग्री का हो गया। नॉर्मली मैं 60 रखता हूँ और एंटर कर देता हूँ, ये 60 वाला सही रहेगा। अब मैक्सिमम 120 डिग्री तक फील्ड व्यू रख सकते हैं।
लेकिन इसमें जियोमेट्री ठीक से नहीं दिखाई देती है। तो यहाँ पे मैं आपको सजेशन करूँगा कि आप सिक्स ज़ीरो और एंटर, सिक्सटी डिग्री हमारे लिए काफ़ी होता है किसी भी व्यू को देखने के लिए। और नॉर्मली आप 35 जो बाय डिफ़ॉल्ट आपकी जो फील्ड व्यू होती है वो 35 डिग्री आती है इस तरह का, ठीक है। तो आप 50 भी रख सकते हैं, मैं जनरली 50 फीट या 60 रखता हूँ, तो मैं 50 यहाँ पे कर देता हूँ। तो अभी हम है ना अच्छी तरह से रूम को एनालाइज कर सकते हैं, है ना। ये फील्ड व्यू हमने घटा दिया इसलिए, ओके। उसके बाद आता है जूम विंडो। ये जूम विंडो कैसे इस्तेमाल करते हैं वो भी दिखा देते हैं। जूम विंडो लिया, अभी किसी आपको एक रेक्टेंगल क्रिएट करना है जो भी आपको सीन के अंदर लाना है। जैसे मुझे इतना पोर्शन दिखाना है तो मैं इतना क्लिक करके इस तरह से मैं रेक्टेंगल क्रिएट करूंगा। ये देखिए जितना भी मैंने रेक्टेंगल किया था उतना पोर्शन हमें दिख रहा है। कि इस तरह से आप रेक्टेंगल करके कोई भी व्यू देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। तो ये था हमारा जूम विंडो। ये विंडो हम इस तरह से क्रिएट कर करके कुछ भी हम पोर्शन देख सकते हैं। ये फिर से मैं यहाँ पे ले जाता हूँ, हम्म, इस तरह से, ठीक है। तो ये सिंपल ही है। अब बारी आती है जूम एक्सटेंड्स की। जूम एक्सटेंड्स हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारे सीन में जितना भी जियोमेट्री है, जितना भी एंटिटी हो, एक ही साथ के अंदर हमें दिखता है। ये देखिए इसमें हमें सभी कंपोनेंट्स, पार्ट्स, मॉडल एक ही सीन के अंदर दिख रहे हैं। जैसे ही हम जूम एक्सटेंड करेंगे, जैसे अगर हम कोई कमरे के अंदर है और मुझे पूरा का पूरा सीन दिखना है कि मेरा सीन के अंदर कितना मॉडल्स है, कितना कवर कर रहा है, तो जैसे जूम एक्सटेंड पे क्लिक करोगे तो आपको सब दिखाई देगा। अगर आपने दूर कहीं कुछ क्रिएट करके रखा है और आप जूम एक्सटेंड करते हैं, इस तरह से जूम एक्सटेंड करते हैं, तो ये देखिए ये वाला प्लेन भी अभी आपको दिखाई देगा क्योंकि ये सीन के अंदर है इसलिए। तो इसको अभी हमें नहीं चाहिए तो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, फिर से जूम एक्सटेंड करता हूँ। ये हमारा जूम एक्सटेंड इस तरह से हो चुका है। अभी बारी आते हैं प्रीव्यूज। प्रीव्यूज का इस्तेमाल हम क्यों करते हैं? मान लीजिए मैंने एक व्यू कंप्लीट अच्छी तरह से मैंने एक व्यू सेट कर दिया है, ये मैंने व्यू सेट किया है, ठीक है, ये व्यू सेट कर दिया है। अब मेरी गलती से मुझसे व्यू बिगड़ गया, ठीक है। अभी मुझे इसके प्रीवियस व्यू में जाना है तो मैं सिंपल यहाँ पे क्लिक कर दूंगा प्रीवियस पे, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि हमारा जो भी इसके पहले के व्यू के अंदर था वो हमारा वापस आ गया है। और भी आपको पीछे जाना है तो फिर इसको क्लिक कीजिए तो इसके भी पीछे चले जाएंगे।
तो जैसे हम कंट्रोल जेड प्रेस करके अंडू करते हैं तो व्यू तो चेंज नहीं होता है, लेकिन हम इस प्रीव्यूज़ को चेंज करेंगे तो अपना व्यू जो प्रीव्यूज़ होता है इस तरह से चेंज होगा, ये देखिए, ठीक है। तो हमारे प्रीव्यूज़ व्यूज़ होते हैं वो यहाँ से आपको आ जाते हैं।